Hi everyone, welcome to another video of partnership firms fundamentals. इसमें मैं आपको बताने वाली हूँ past adjustments के बारे में। ओके, अगर आपको क्लास इलेवेंथ में याद हो तो हम कुछ रेक्टिफिकेशन ऑफ एंट्री हमने एक चैप्टर पढ़ा था। क्यों पढ़ा था भाई? हम ह्यूमन हम ह्यूमन बींग्स हैं, हमारे साथ ह्यूमन एरर, एरर्स हो जाते हैं, कभी कोई एंट्री गलत पास कर देते हैं, तो उस केस में हम क्या करते थे, हम एंट्रीज को रेक्टिफाई करते थे। तो similarly is the case in past adjustments. अगर कोई एंट्री हमसे गलती से गलत चली गई है, गलत पोस्ट हो गई है, तो उसको हम रेक्टिफाई करते हैं, उनको हम कहा, उसको हम कहा जाता है past adjustments, कि हम एडजस्ट कर रहे हैं जो हमारी एंट्री एक्चुअली में गलत हो गई है, उसको इस टाइम पे हम रेक्टिफाई कर रहे हैं। तो इस केस के लिए हम एक छोटा सा टेबल बनाते हैं। टेबल छोटा सा है बट बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको हम कहते हैं एनालिटिकल टेबल और you can say past adjustment table, जहाँ पे हमने गलतियां कर ली है उसको एडजस्ट करके एंट्री पास करते हैं फाइनली। तो इसके हमारे कुछ स्टेप्स होते हैं। सबसे पहली चीज़ हमें देखना है कितने पार्टनर्स हैं। लेट्स से दो पार्टनर्स हैं, तो दो पार्टनर्स के केस में हम एक एनालिटिकल टेबल बनाएंगे, जैसे कि x हो गया और ये y हो गया और फर्म का एक अलग हो गया, यहाँ पे पर्टिकुलर्स, ठीक है, x, y, फर्म और पर्टिकुलर्स, ठीक है। अब एक चीज ध्यान रखना, अगर किसी भी एंट्री से फर्म का फायदा है तो कैपिटल, तो पार्टनर्स का नुकसान होगा, ठीक है, ये चीज हमेशा याद रखना। लेट्स से अगर मैं interest on capital का एग्जांपल देती हूँ, interest on capital is a benefit for partners, but on the contrary एक फर्म के लिए एक एक्स्ट्रा एक्सपेंस है कि भैया उसको इंटरेस्ट देना पड़ रहा है कैपिटल पे। तो ऐसे ही अगर पार्टनर के लिए कुछ फायदा है तो फर्म के लिए नुकसान है, अगर पार्टनर के लिए कुछ नुकसान है तो फर्म के लिए फायदा है। तो I should say कि सबके डेबिट क्रेडिट बैलेंस होते हैं, राइट। तो अगर मैं कोई एंट्री फर्म के डेबिट बैलेंस में कर रही हूं तो वो पार्टनर के क्रेडिट बैलेंस में ही आएगी। Interest on capital partner के लिए क्रेडिट आता है तो फर्म के लिए क्या हो जाएगा, डेबिट। क्यों? क्योंकि वो उसके लिए एक एक्सपेंस है, ठीक है जी। Interest on drawings is a debit balance for partners, so firm के लिए ये एक क्रेडिट बैलेंस हो गया। तो ये एक रूल नंबर वन सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर फर्म के लिए लॉस है तो पार्टनर के लिए प्रॉफिट है, अगर पार्टनर के लिए लॉस है तो फर्म के लिए प्रॉफिट है।
ठीक है, डेबिट है तो क्रेडिट, क्रेडिट है तो डेबिट, ठीक है जी, वाइस वर्सा, ऑपोजिट चीजें चलती हैं पार्टनर और फर्म के बीच में। तो ये तो रहा एक गोल्डन रूल, ठीक है, जो past adjustment में पता होना बहुत इंपॉर्टेंट है। Take an example, let's say हमारा interest on drawings and interest on capital had been omitted, तो वो ओमिट हो गया, तो उसकी हम adjust, past adjustment entry pass करेंगे। हाउ? सबसे पहले मैं एक टेबल बनाऊंगी, ठीक है, उसमें मैं पर्टिकुलर्स में लिखूंगी interest on drawings and interest on capital. Let's say interest on drawings दोनों को हंड्रेड हंड्रेड था। मैं एक एग्जाम्पल ले रही हूँ just to make you understand, ठीक है। अब interest on drawings का क्या बैलेंस होता है कैप, अ, पार्टनर्स के capital अकाउंट में? डेबिट बैलेंस। तो लेट्स से 200 एक्स को गया और 300 गया वाई को, तो फर्म के पास क्रेडिट बैलेंस आ जाएगा। मैंने क्या बोला, debit balance for partners is equal to credit balance for firm, तो ये 500 आ गया credit balance. Next interest on capital, interest on capital एक बेनिफिट है पार्टनर्स के लिए, so it's, it, it's a credit balance for them, तो वो क्रेडिट पे आ गया लेट्स से 300 और इसको interest on capital मिलता है 200, 200 की जगह हम लिख देते हैं 300, ठीक है। और अब यहाँ पे इसका डेबिट बैलेंस कितना आ गया, 3 प्लस 3 6, 600 आ गया फर्म का debit balance. Why? Because IOC मिला है 300, 300 एक्स और वाई को। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, नेक्स्ट स्टेप क्या है, नेक्स्ट स्टेप क्या होगा कि हमें फर्म के बैलेंस को निकालना है एंड देन डिस्ट्रीब्यूट करना है। किस तरीके से? अब इसका डेबिट बैलेंस हमारा 600 आ रहा है और इसका क्रेडिट बैलेंस आ रहा है 500। अब ये क्रेडिट बैलेंस जो है 100 हमारा एक्स्ट्रा है, ठीक है। तो ये जो बैलेंसिंग फिगर आई है फर्म के क्रेडिट बैलेंस में, ये 100 डिस्ट्रीब्यूट होगा एक्स और वाई में। किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट होगा? अब ये क्रेडिट है तो एक्स और वाई में डेबिट हो जाएगा, और किस तरीके से रेशियो में होएगा वो क्वेश्चन में दिया होगा। अगर क्वेश्चन में नहीं गिवन तो तुम किस तरीके से करोगे, क्रेडिट है तो डेबिट होगा 50, इसमें आप लिखोगे डेबिट बैक एंड 50, ठीक है जी। 100 जो था 50 50 में हो गया। अब हमें क्लोज करना है partners capital अकाउंट। अब क्लोज करना वाला ध्यान से सुनना। अब यहाँ पे कितना है हमारा 250, ठीक है। यहाँ पे एक्स में क्या है मेरा 250 एंड 300, यहाँ पे मेरा 50 क्रेडिट में ज्यादा है, ठीक है। और अब यहाँ पे अगर हम देखें वाई का देखें, वाई में हमारा 350 एंड 300 आ रहा है, तो यहाँ पे डेबिट मेरा 50 ज्यादा है, ठीक है। एक्स में 50 ज्यादा आया मेरा क्रेडिट में और वाई में डेबिट में 50 ज्यादा आएगा, तो मेरी यहाँ एंट्री बन जाएगी Y's capital account debited to X capital account आ जाएगा 50 एंड 50। क्यों? क्योंकि 50 यहाँ पे डेबिट बैलेंस ज़्यादा था, यहाँ पे क्रेडिट ज़्यादा था। क्लियर है? वेरी सिंपल। क्लोज करना सबसे टिपिकल है, तो जो बैलेंस यहाँ पे ज़्यादा है वो डेबिट या क्रेडिट होएगा। सपोज करो यहाँ पे डेबिट में ज़्यादा है तो वो डेबिट हो जाएगा, तो ये डेबिट हुआ वाइस कैपिटल अकाउंट और क्रेडिट हुआ एक्स कैपिटल अकाउंट। तो ये रहा हमारा एडजस्टमेंट टेबल और you can say analytical table. ये हमारा वर्किंग नोट में ही बनता है, हमारी फेयर में आएगा ये वाली entry, X capital account debited to X capital account 50 and 50। So that's all for this video. ये past adjustment था, ये एक टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, लास्ट बोर्ड एग्जाम में भी आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया था। सो, इसको अच्छे से करिए और अपने टी एस गरेवाल या जो भी बुक है उसमें क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिए। मैं आगे और भी क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करवाऊंगी। So that's all for this video. I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो। So subscribe and share my channel Commerce Minded. और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही है तो please share it with your friends and family and relatives. Thank you so much.